कि अभी जो चुनाव आएंगे इस थालिमित आएंगे तो हम कोशिश करेंगे कि महिरा खांद्रिस का कुटा फीस करें तो बदा अधिकारी रहेगा बुरुशना और ये इसलिए कि कही नेका मेरे पहले भागी भागी मेरे पहले कि कही बार ऐसा बोल चुके हैं ये भी मुझे पता है पर अल्टिमेट्री ये समय निमाग है अब ये में बोल भूआ और भी करूआ तो नेच्रा के सुभावी के कि हम पास्ति मुझे अगर मैं यहां पेठा हूँ और मैंने नदब आप सही समय पर पास साल जिती जल्दी किसी को कोई तेरा दिन चुनाव रड़े को उब सब्हषका जेरे कांगरेस के अनदर बहत बहुत आख मैं बोत इसे कि बहुत चुनाव आ रहे हैं उसकर परशुनि है और कई लोग जो गेर सब्दादी सरुकंते क्ई ken 닌, पर यो बहार है उन्हों को परिशान है, निराश है, हताश है, दस्तरे की बाते हैं, हमारे बीच में निर्भणा, हमारी चोटी बहनी ये यूद कामरेस की मेरे साथ पदा दी काहिए की सच्चिव, अभी इधायक है आपकी महिरा कामरेस की बहनी है, ये जो लोग जो बहने नह की बोल पाई है, उनको ये एसास होना चाहिए की इधायक भी है, तो मैं आप सबसे इतना ही करना चाहता हूँ, कि मैं परिवार का भाई हूँ हूँ, और आप उनको की जूटी क्या है, पता आपको, शुदार बहिया ने का, कि तीन अजार अपर तक मैं बहनों को लाड़ी पर उनको दूगा, और भाईया चलेगे, क्या करें, तो अप हमारी देदों की मेरी अंग्रेस की दूटी क्या है, उन बेदों की रच्छा करें की नजाप की दिरवा, जिसके नाम की उन्में वोट लिया, तो ये करें, इतना बड़ा प्रोग्राम है, फिर मेरा अंग्रों इतना था, कि जैसे हम सब करिवार के लोग 450 अपर के राट कर सकती करेंगें महिधों कैसे बहरे वह बहते हैं, महिधें जो हम बात करते हैं, कि ये लाट जी मेंड़ी तो सब के सब पर असर आता है पर मेहना उपको ज्याज़ा आता है यह लाट जी वहना को चली क्योंकि 1200 रुपे को मिल गए तो उसके विए भूत भूत असर का रही कि कम से कब हमें एक दर दर जीन से 25-25 रुपे घर के राशन में से बचा के डिपेव पर असर दर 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 जीन से 25-25 रुपे जाते हैं तो जो पहने चलन था आपके बड़े जम में ने कि ममी थी उस समय चलन था कि हम साल अबर में एक सोने की कुछ रखम होता बना दी थी कि वो बना रहे तो कम से उनकाट अंकाट में काम आज़ा आप आप भाप में बनाती है अब तो आपके बिश्यल दिखती है पेसे निया है सही एक अलब है सब करते हैं सोने जासी को दिखती है यार पर वो दुछ सोना था वो दिखने से असर निताव एक पूजी थी जो समय करना है तो वो महराम को बचक की प्रवर्थी की आप रिशित करती दी तो अब आपकी भीश्यल पर भोगों ने बहने डिपेंड होगी क्यों होगे ही क्यों की यह सच है इसको आप नजर अगा सकते है यह एसास जो मतल मुझे निए पता आप लोगों को से किता पता होगा और मेरी दादे की थे प्रवे इसकी बज़ार में करना है चोड़ु चोड़ु पर गेश की टकी आप दो हमाद इसका सीलेंडर आए बहुत दिले आगे था है लिए इसके सिलेंडर आप तो यह एँस के शिंचा पर था तो यह एसास घर-घर में था और यह महिंगें में अब भी हैं तो मैं आप सब से अंगरोप करना चाहता हूं यह बात में इसलिए बोली कि मैं आपकी भाव में समझता हूं और मैं आप जैसा हूं मेरे भेनों काशिर बात को मिला गा निया मिला मुझे तो मैं मानता हूं उस बात को कि मैं भी छोड़ूगा नी विजुभी को फूब लड़ूगा लिए और आखे को सकार बनाई तो मैं इतना ही अंडोग्स करना चाहता हूं मां 50% आरक चनल में अगर हम अपने कार्यकताओं को पंपाई करें जिन दिनों को हमें पंच लडाया इंको सब्चेंट लडाया जिसको जब पद लडाया जब 50% आरक चनल में लडीना है अगर मैं मिला काने से उनको वह आती नहीं हमारे सांग है कि सिर्फ चुनाव लड़की तो बेंचरा चुभा रिकें उनको हम कैसे रालिमप करें हमारे साथ उसके लिए क्या प्रोग्राम बनाएं ये एक बार बुरत महत्पून है और जो पुरुष पर पाना चाहते हैं उनकी पत्नियां उनकी परिवार की भेने कैसे आपमें एक जिल जिला वारिया पिदाद सपा वारिया ब्राफ वारिया मंदल वार जुड़े तो इंगें ये जो भोशी शिकायते में इती है कई तरह की वह शिकायते भी ये से मैं तुड़ी दिमाई चुए आपकरी में मैं इतना अंगोष करना चाहता हूं कि बहुत बातें ऐसी है जो मैं जहां के नहीं सकता पर मैं आपकी भावना की तोट इज़त करता हूं और आपके अधिकागों की रक्षा करने मैं कोशिश फूल रगा रहा हूं मैं बहुत धन्यवादा आपको बहुत सादुआ और अंग्रेस के नवनियुक्त प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी पिछले पांच साल के अपने कामों की रिपोर्ट मांग ली है वे 24 दिसंबर से लगातार चार दिनों तक संगठन की समीक्षा करेंगे वे सभी विभाग और विन के साथ अलग-अलग चर्चा कर उनसे जमीनी हकीकत जानेंगे जीतू की इन बैठकों के बाद कॉंग्रेस मे एक बड़ी सरजरी देखने को मिल सकती है बता दें जीतू पटवारी ने हाल ही में 19 दिसंबर को कॉंग्रेस की कमान संभाली है विधान सभा चुनाव में मिली करारी हार के बाद केंद्रिय नित्रित्व ने पूर्व प्रदेश अध्यक्ष कमलनाथ हो हटा कर पटवारी को जिम्मेदारी दी है प्रदेश कॉंग्रेस कार्याले में आयोजित की गई ये बैठके दो चर्नों में होंगी प्रत्य एक दिन दो अलग-अलग विभागों की बैठक होगी जहां एक विभाग की बैठक सुभा 11 बजे से दो पहर 1 बजे तक होगी तो वहीं दूसरे विभा झाहिए प्रदेश और सेवा दल की बैठक होगी तीसरे दिन 26 को जिला अध्यक्ष," प्रभारी और प्रदेश पदा धिकारियों के साथ बैठक करेंगे चोथे और अंतिन दिन 27 दिसम्बर को सभी विभाग और प्रकोष्ट के प्रदेश अध्यक्षों के साथ बैठक होगी संगठन बैठक के बाद पटवारी प्रदेश का दौरा करेंगे लोगसभा चुनाव में पार्टी को अधिक से अधिक सीटे मिले नए प्रदेश अध्यक्ष की प्राथमिक्ता में है वर्तमान में कॉंग्रेस के पास प्रदेश में 29 मिसे सिर्फ एक ही सीट है ऐसे में इन सीटों की संख्या बढ़ाना पटवारी के लिए बड़ी चुनोती है रविवार को उन्होंने सबसे पहले महिला कॉंग्रेस जिलाध्यक्ष और प्रदेश की पदाधिकारियों से वंटूवन किया यह बैठक सुभा 11 बजे से 1 बजे तक चली इसके बाद यूथ कॉंग्रेस के पदाधिकारियों से चर्चा की युवा कॉंग्रेस की बैठक में जीतू ने यूथ वोटर्स पर ध्यान रखने की पर जोर दिया उन्होंने कहा कि लोग सभा चुनाव से पहले प्लान करके पार्टी को युवा बोटर्स के बीच अपनी पकड मजबूत करनी होगी इसके लिए युवा कॉंग्रेस का ज्यादा काम रहेगा युवा कॉंग्रेस को इसी के साथ जितना हो सके उतना युवाओं को जोड़ने का काम सौपा गया है मीटिंग में यूथ कॉंग्रेस के प्रदेश चीफ विक्रांत भूरिया समेत सभी पदाधिकारी शामिल रहे मीटिंग में पटवारी ने महिला और युवा कॉंग्रेस से न सिर्फ पिछले कामों का हिसाब लिया बलकि लोकसभा चुनाव की तैयारियों को लेकर उनका रोर मेप मांगा महिला कॉंग्रेस की मीटिंग में पटवारी ने कहा कि महिला कॉंग्रेस भाजपा की महिलाओं से संबंधित हर योजना पर ध्यान दें ब्लॉक और जिलास्तर पर योजना की मॉनिटरिंग करें इसके साथ योजनाओं में होने वाले लापरवाही और भष्टाचार का परदा फाश करें इसमें मुख्यत है 450 रुपए में रसोई गैस और लाडली बहना जैसी योजनाओं पर पूरी निगरानी रखी जाए बैठक में मध्यप्रदेश महीला कॉंग्रेस की अध्यक्ष विभा पटेल जिला शहर महीला कॉंग्रेस की अध्यक्ष और महीला कॉंग्रेस की पदाधिकारी भी शामिल थे